हे गाइस, कैसे हो आप सब? मैं हूं निखिल और आज के इस photoshop tutorial में हम लोग क्रिएट करेंगे एक fast food poster design Photoshop के अंदर। अब इस ट्यूटोरियल को हम लोग एक ब्रेकडाउन मेथड से सीखेंगे, मतलब कि मैंने पास्ट में भी एक ऐसा वीडियो बनाया था जहां पे मैंने ब्रेकडाउन मेथड से एक डिज़ाइन को एक्सप्लेन किया था और आप लोगों को वो प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि बेसिकली कंप्लीट डिज़ाइन में ऐसा कुछ खास है नहीं, काफ़ी सिंपल है, काफ़ी इजी है। बट अगर आप लोग photoshop में काफ़ी नए हो तो मैं ये वीडियो उनके लिए रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि मैं हर एक चीज़ को you know drag and drop करके नहीं बताने वाला। बेसिकली आपको एक ब्रेकडाउन मेथड से सिखाऊंगा कि कैसे इस टाइप के डिज़ाइन आप लोग बना सकते हो जो काफ़ी प्रोफेशनल दिखता है और काफ़ी कूल लगता है। एक्चुअली अच्छी एक डेप्थ है, काफ़ी फ्लैट डिज़ाइन नहीं लगता और बेसिकली एक प्रोफेशनल टच मिलता है आपके कंप्लीट डिज़ाइन को। और आप लोग जो कंप्लीट प्रोजेक्ट फाइल है इस डिज़ाइन की वो डिस्क्रिप्शन में से डाउनलोड कर सकते हो, मैंने लिंक दे दी है सभी इमेजेस की और कंप्लीट प्रोजेक्ट फाइल उसी में है, तो आप लोग पहले उसे डाउनलोड करो और फिर इसके साथ इस वीडियो के साथ उसे फॉलो अप कर सकते हो। तो इसी के साथ बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट गाइस, सो यहाँ पर है हम लोग photoshop के अंदर और जो डॉक्यूमेंट साइज़ मैंने लिया है वो जो हाइट है वो है 2500 की और जो विड्थ है वो है 2000 की। आप लोग अपने हिसाब से जो भी आपको poster साइज़ लेनी है वो ले सकते हो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बैकग्राउंड क्रिएशन से। सो, बैकग्राउंड को हम लोगों ने एक बहुत ही हल्का सा ग्रेडियंट रखा है, इसे क्रिएट करना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। सबसे पहले मैं जाऊँगा यहाँ पर और एक ग्रेडियंट की एक न्यू एडजस्टमेंट लेयर में बना लूँगा। सिंपली मैं ग्रेडियंट में जाऊँगा और बेसिक्स में हमें ये ब्लैक एंड वाइट प्रीसेट मिल जाएगा, उसे हम सिलेक्ट करेंगे और जो वाइट कलर है उसे मैं एक्चुअली कर दूंगा एक kind of a dark grey colour का। हिट करेंगे ओके ओके। फिर मैं जाऊंगा और यहाँ पे इसे रिवर्स कर दूंगा और जो लीनियर है स्टाइल उसे मैं कर दूंगा रेडियल। तो हमें ये बहुत ही अच्छा सा ग्रेडियंट मिल जाएगा। और जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हमें कुछ कलर बेंडिंग्स मिल रही है। सो उसे फिक्स करने के लिए मैं सबसे पहले तो स्केल को बढ़ा दूंगा अराउंड 130% और जो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलता है डिथर का, उसे मैं ऑन कर दूंगा। इससे जो भी कलर बेंडिंग्स है वो निकल जाएंगी और मैं क्लिक करूँगा ओके और हमारा जो बैकग्राउंड है वो क्रिएट हो जाएगा। सो इसी टेक्निक को यूज़ करके मैंने यहाँ पर एक बैकग्राउंड ऑलरेडी क्रिएट किया है। अब सिंपली हम लोग हमारे जो पिज़्ज़ा के इमेजेस है उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। सो सिंपली मैं इस पिज़्ज़ा को यहाँ पर प्लेस कर दूंगा और बाय the way again आप लोग ये जो कंप्लीट प्रोजेक्ट फाइल है वो आप लोग डिस्क्रिप्शन में से डाउनलोड कर सकते हो। सिंपली आपको इस इमेज को यहाँ पर ला के ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। फिर मैं सेकंड पिज़्ज़ा को इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा और फिर you know rotate करने के लिए आप लोग कंट्रोल टी प्रेस करके इसे रोटेट कर सकते हो इस तरीके से।
अब यहाँ पर आप लोग एक चीज़ नोटिस कर सकते हो कि यहाँ पर एक हल्की सी डेप्थ क्रिएट हो रही है। जो लेफ़्ट साइड का पिज़्ज़ा है वो पास लग रहा है कैमरा के और जो राइट साइड का पिज़्ज़ा है वो दूर लग रहा है, क्योंकि इसमें एक हल्का सा डेप्थ ऑफ फील्ड जैसा कुछ इफेक्ट हमें दिख रहा है। और वो इसीलिए दिख रहा है क्योंकि हमने जो सेकंड पिज़्ज़ा है उसको ब्लर कर दिया है। तो ये एक इम्प्रेशन क्रिएट कर रहा है कि ये जो पिज़्ज़ा है वो पास है, बड़ा है साइज़ में, जो सेकंड पिज़्ज़ा है वो दूर है और डिस्टेंस में है, इसलिए वो डीफोकस हो गया है। तो सिंपली इस इफेक्ट को क्रिएट करने के लिए हम लोग यहाँ पर एक गॉसियन ब्लर का फ़िल्टर ऐड करेंगे। आप लोग इस फिल्टर को फ़िल्टर में जाके ब्लर में जाके ऐड कर सकते हो और जो प्रॉपर्टी है वो मैंने रखी है अराउंड फाइव पिक्सल्स। आप लोग इसे कम ज़्यादा कर सकते हो। ज़्यादा करोगे तो ये थोड़ा ज़्यादा ब्लर आउट हो जाएगा, जिससे ऐसा लगेगा कि वो ज़्यादा दूर है। बट हमें फिर थोड़े से डिटेल्स दिखाने हैं पिज़्ज़ा में, एकदम ब्लर नहीं करना है, इसलिए मैंने इसको फाइव पे रखा है। अब सेकेंड चीज़ मुझे करनी है कि इस पिज़्ज़ा को मुझे एक हल्का सा हाईलाइट करना है। तो उसे करने के लिए हम लोग सिंपली एक न्यू लेयर क्रिएट करेंगे, बी प्रेस करके ब्रश टूल सेलेक्ट करेंगे और जो कलर है वो हम लोग रखेंगे येलो, क्योंकि हमारा पिज़्ज़ा जो है वो मेनली येलो कलर में है। और मैं सिंपली इस तरीके से कुछ क्लिक्स करके इसे हाईलाइट कर दूंगा। अब मैं साइज़ थोड़ी छोटी कर देता हूँ और इस तरीके से मैं एक हाईलाइट क्रिएट कर दूंगा, जिससे एक सेपरेशन में बन जाएगा इन दोनों पिज़्ज़ाज़ के ऊपर। और फिर इसकी जो ब्लेंडिंग मोड है वो मैं सेट कर दूंगा सॉफ्ट लाइट पर। सो हमें बहुत ही अच्छा सा एक हाईलाइट मिल जाएगा यहाँ पर भी और कुछ यहाँ पर भी इस तरीके से। सो आप लोग देख सकते हो ये अब काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है। इसी वे में मैंने यहाँ पर ऑलरेडी कुछ हाईलाइट्स क्रिएट किए थे, ठीक है, मैं इसे डिलीट कर दूंगा। अब नेक्स्ट चीज़ जो हमें ऐड करनी है वो है टेक्स्ट, और यहाँ पर एक बहुत ही कूल सा हमें हमने टेक्स्ट ऐड किया है पिज़्ज़ा का। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। अगर मैं जाऊँ एफेक्ट्स में और सभी एफेक्ट्स को मैं बंद कर दूंगा तो सबसे पहले हम लोग एक टेक्स्ट क्रिएट करेंगे। जो फॉन्ट मैंने यूज़ किया है वो है चंक फाइव। मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जहां से आप लोग ये सेम फॉन्ट डाउनलोड कर सकते हो, फ्री फॉन्ट है, ठीक है। फिर हमें सिंपली इस एरिया में डबल क्लिक करना है, जिससे इसके जो लेयर स्टाइल प्रॉपर्टीज़ है वो ओपन हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग ऐड करेंगे एक ड्रॉप शेडो, जिसका जो कलर है वो मैंने इस डार्क येलो कलर का रखा है। आप लोग ये सेम कलर कोड यूज़ कर सकते हो। हिट करेंगे ओके। जो ओपेसिटी है वो सेट है हंड्रेड पर, एंगल सेट है वन फोर्टी सेवन पर, डिस्टेंस सेट है फाइव पिक्सल्स पर और स्प्रेड सेट है ट्वेंटी सिक्स पर। जो नॉइज़ है मैंने हल्की सी नॉइज़ इसलिए ऐड की है ताकि हमें कोई भी कलर बेंडिंग्स ना मिले। अब हमें यहाँ पर एक प्रॉपर्टी पे फोकस करना है, वो है डिस्टेंस। सो यहाँ पर जो डिस्टेंस है वो सेट है फाइव पर। अब हम क्या करेंगे, बेसिकली कुछ डुप्लीकेट्स बनाएंगे इस ड्रॉप शेडो के। सिंपली हमें इस प्लस आइकन पे क्लिक करना है, जिससे ये ड्रॉप शेडो का एक डुप्लीकेट बन जाएगा। और सभी प्रॉपर्टीज़ को हम लोग सेम रखेंगे, सिर्फ जो डिस्टेंस है उसे हम लोग कर देंगे टेन पर।
सो जो पहला जो ड्रॉप शेडो था वो था फाइव पर, सेकंड ड्रॉप शेडो है टेन पर, थर्ड ड्रॉप शेडो है फिफ्टीन पर, फोर्थ है ट्वेंटी पर और इस तरीके से हमारे पास चार ड्रॉप शेडो हो जाएंगे। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी सी हमें डेप्थ मिल जाएगी हमारे टेक्स्ट के लिए। फिर मैं जाके ऐड करूँगा एक आउटर ग्लो, जिससे हमें बहुत ही अच्छा सा एक ग्लोइंग लुक मिल जाएगा। अगेन मैंने जो कलर लिया है यहाँ पर वो है येलो। जो ब्लेंडिंग मोड है वो सेट है स्क्रीन पर, ओपेसिटी सेट है ट्वेंटी पर और आप लोग कम ज़्यादा ले सकते हो अपने हिसाब से। जो नॉइस है मैंने दिया है दो परसेंट का और बाकी सभी प्रॉपर्टीज़ डिफ़ॉल्ट है, सिर्फ जो साइज़ है वो मैंने रखा है वन वन फाइव पर। आप लोग अगेन प्ले अराउंड कर सकते हो आप अपने हिसाब से, जो भी साइज़ आपको जैसे भी साइज़ ठीक लगे। आपका टेक्स्ट भी एक अलग होगा तो ऑब्वियसली आप लोग साइज़ के साथ कम ज़्यादा करके उस टेक्स्ट के हिसाब से अपना जो ग्लो है वो सेट कर सकते हो। और फाइनली हम लोग ऐड करेंगे एक ग्रेडियंट ओवरले, जिससे ये टेक्स्ट और भी ज़्यादा बेटर दिखेगा। यहाँ पर मैंने सिंपली एक ऑरेंज, काइंड ऑफ ऑरेंज, या इसको थोड़ा सा मैं हल्का सा येलो कर दूंगा और यहाँ पर मैंने एक बहुत ही लाइट येलो कलर लिया है, तो आप लोग ये colour codes, same colour codes basically use कर सकते हो। ठीक है, जो एंगल है वो सेट है 90 पे और जो स्केल है वो सेट है 100 पे। आप लोग कम ज़्यादा करके अपने हिसाब से इसे you know set कर सकते हैं। एंड बूम, हमारा जो टेक्स्ट है वो रेडी हो जाएगा इन सिंपल स्टेप्स को यूज़ करके। अब चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की ओर, जिससे हम लोग ये बहुत ही कूल सा और ज़्यादा डेप्थ क्रिएट करेंगे। अब इसे क्रिएट करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। हमने बस कुछ इमेजेस, पीएनजी इमेजेस लिए हैं लिए हैं इस लीफ का, जैसे आप लोग देख सकते हो। अगर मैं इसको गाउसियन ब्लर को हाइड कर दूँ और उस पर डबल क्लिक करूँ तो ये एक बेसिक पीएनजी लीफ का इमेज है, जिस पे मैंने क्या किया है, इसको बस पोजीशन करके यहाँ पर प्लेस किया है और डेप्थ जनरेट करने के लिए अगेन मैंने गाउसियन ब्लर का यूज़ किया है फाइव पिक्सल्स पर, सेम टेक्निक जो हमने इस पिज़्ज़ा पे यूज़ की थी। तो सिंपली मैंने लीफ के इमेजेस लिए हैं, अलग अलग पेपर के इमेजेस लिए हैं, चिली के इमेजेस लिए हैं, you know जो भी ऐसी चीज़ जो पिज़्ज़ा को कॉम्प्लीमेंट करती है मैंने उस तरीके के इमेजेस लिए हैं। अगर आप लोग कोई और टाइप का fast food poster बना रहे हो, जैसे बर्गर हो गया या फ्रेंच फ्राइज़ हो गया, तो आप उसको जो एलिमेंट सपोर्ट करता है या उसके जो इंग्रेडिएंट्स है वो आप लोग अपने डिज़ाइन में या इमेज में ले सकते हो। ठीक है, सिंपली आपको यहाँ वहाँ मैंने रैंडमली प्लेस किया है। जो इमेजेस कैमरा के पास है उन्हें मैंने थोड़े ज़्यादा ब्लर कर दिया है और साइज़ बढ़ा दी है ताकि एक डेप्थ क्रिएट हो। आप लोग देख सकते हो जैसे जैसे इमेजेस इस पिज़्ज़ा की तरफ जा रहे हैं उनका ब्लर थोड़ा ज़्यादा है और जो साइज़ है वो भी कम है। बस उतना ही हमें करना है, सिंपल और ईजी। और जो फाइनल स्टेप है उसमें हम लोगों ने क्या किया है, बेसिकली कुछ डिटेल्स ऐड किए हैं, जैसे डिस्काउंट है थर्टी परसेंट ऑफ चल रहा है और उसे हाईलाइट करने के लिए मैंने एक रेक्टेंगल क्रिएट किया है जिसका जो स्ट्रोक है वो मैंने रखा हुआ है टेन पिक्सल्स पर और फिल को इस पर क्लिक करके नन पे सेट कर दिया है। जो कलर है वो मैंने येलो लिया है। और हाँ, रेक्टेंगल भी राउंडेड है, तो अगर आप लोग रेक्टेंगल टूल सेलेक्ट करते हो और प्रॉपर्टीज़ में जाओगे तो यहाँ पर हमें ऑप्शन मिलता है जिससे हम लोग जो रेक्टेंगल को राउंडेड इस तरीके से कर सकते हैं। फिर मैंने ऐड किया है ऑर्डर नाउ और उसको एक अच्छा सा एक शेप दे दिया है जिससे ये वो भी एक हाईलाइट हो जाएगा। और फिर कुछ और डिटेल्स जैसे डिलीशियस टेक्स्ट हो गया, यहाँ पर जो भी आपकी वेबसाइट हो उसका नाम हो गया, फ़ोन नंबर हो गया ताकि लोग ऑर्डर कर सके, और फ्री डिलीवरी है तो वो भी मैंने मेंशन कर दिया है। फिर मैंने ऐड किया है एक लोगो सिंपली और एक हल्का सा फाइनल कुछ कर्व्स का एडजस्टमेंट दिया है जिससे कलर्स जो है वो काफ़ी पॉप आउट हो रहे हैं। बट उसे ऐड करने से पहले चलिए हमारा जो बैकग्राउंड है वो अभी काफ़ी सिंपल दिख रहा है तो उसे थोड़ा और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाते हैं। तो उसके लिए मैंने सिंपली क्या किया है, दो चीज़ें की है। सबसे पहले तो ये लाइन ऐड की है इस तरह की, ताकि एक और ज़्यादा डेप्थ और काफ़ी कूल एक लुक मिल जाए बैकग्राउंड के लिए। और इस लाइन को क्रिएट करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। बेसिकली हमें क्या करना है, पेन टूल में जाना है और कर्वेचर पेन टूल जो है उसे सिलेक्ट करेंगे। इस तरीके से मैं एक रैंडमली एक शेप बना दूंगा इस लाइन का, ठीक है। जो स्ट्रोक है उससे मैंने सेट, उसे मैं सेट कर दूंगा अराउंड टू पिक्सल्स पे ताकि ये काफ़ी ज़्यादा पतली एक लाइन बन जाए। फिर मैं राइट क्लिक करके इसे कर दूंगा कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है। फिर मैं जाऊंगा फिल्टर में ब्लर, गॉसियन ब्लर, सो हमें ये एक अच्छा सा ब्लर मिल जाएगा। मैं इसे काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दूंगा अराउंड टेन पिक्सल्स पर, हिट करूँगा ओके। फिर मैं सेलेक्ट करूँगा स्मार्ट फिल्टर्स को, प्रेस करूँगा बी जिससे ब्रश टूल सेलेक्ट हो जाएगा, इसे बड़ा कर देंगे और मेक श्योर करेंगे कि हमारा जो फोरग्राउंड कलर है वो ब्लैक पे सेट हो और हम लोग जहाँ पे भी हमें डेप्थ नहीं चाहिए वहाँ पे इस इफेक्ट को सिंपली इस तरीके से इरेज कर दूंगा। तो यहाँ पर, यहाँ पर पिज़्ज़ा के पास में मैं इरेज कर दूंगा और मेक श्योर करूँगा कि ये जो लेयर है ये पिज़्ज़ा के नीचे हो। इस तरीके से मैं ड्रैग कर दूंगा बेसिकली बैकग्राउंड में, और जहाँ पर भी मुझे चाहिए मैं इसे इरेज कर दूंगा। सो हमें बहुत ही कूल सा एक लुक इस तरीके से मिल जाता है। अब मैंने ये बहुत ही एक रैंडम लाइन ली है, आप लोग चाहे तो कोई टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हो या कोई अलग टाइप का शेप भी ले सकते हो। सेम, सेम टेक्निक यूज़ करके मैंने इस लाइन को भी क्रिएट किया था, ठीक है। और फाइनली मैंने कुछ टेक्स्ट ऐड किया था, बहुत ही सिंपल है। सो इसे क्रिएट करने के लिए हमें सिंपली टेक्स्ट टूल को सिलेक्ट करना है, टाइप इन करना है जो भी आपको टेक्स्ट चाहिए बैकग्राउंड में। सो मैंने पिज़्ज़ा टाइप कर लिया। कलर जो मैं सेट करूँगा वो सेम ही कलर होगा, येलो। इसे कंट्रोल टी प्रेस करके काफ़ी बड़ा कर लेंगे इस तरीके से, देखिए यहाँ पर प्लेस कर देंगे। और फिर मैं सिंपली कंट्रोल होल्ड करूँगा और इसे इस तरीके से स्क्यू कर दूंगा, इसे इस तरीके से प्लेस कर दूंगा। फिर ऑल्ट होल्ड करके इसे एक डुप्लीकेट बना लूँगा।
और फाइनली एक और डुप्लीकेट, ठीक है। फिर इन सभी टेक्स्ट को सिलेक्ट करूँगा, कंट्रोल जी करके ग्रुप कर लूँगा, राइट क्लिक करके इसे कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लूँगा। इसकी ओपेसिटी है वो हम लोग काफ़ी कम कर देंगे इस तरीके से। और फिर फाइनली हम लोग एक लेयर मास्क क्रिएट करेंगे इस पर, ठीक है। लेयर मास्क सेलेक्ट करेंगे, बी प्रेस करके ब्रश टूल सेलेक्ट करेंगे और सेंटर में से इसे मैं कम कर दूंगा ताकि हमारा जो फोकस है वो पिज़्ज़ा पे रहे, बाकी बैकग्राउंड पर। और इसकी जो ओपेसिटी है अगेन मैं काफ़ी ज़्यादा कम रखूँगा इस तरीके से। सो हमारा जो बैकग्राउंड है वो एम्प्टी नहीं लगेगा, एक अच्छा सा एक टेक्स्ट से हमारा जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। सेम टेक्निक यूज़ करके मैंने यहाँ पर जो है ये पिज़्ज़ा का जो टेक्स्ट है वो मैंने क्रिएट किया था, सिंपल और इजी। एंड ये हमारा जो complete fast food pizza poster है वो रेडी हो चुका है, ये बहुत ही सिंपल टेक्निक्स यूज़ करके। So that is wrap guys, I hope आप लोगों को आज का ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। और अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक करना और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाओ। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ शेयर भी ज़रूर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। जो हमारा अगला माइलस्टोन है वो है फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स का। अगर आप लोग शेयर करोगे तो मुझे काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी हमारा जो न्यू माइलस्टोन है उसे रीच करने में बेसिकली। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.